हाय फ्रेंड, मेरा नाम doctor Atiq, welcome to my YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन या cystitis के बारे में। आओ हम बात करते हैं पहले इसके सिम्टम और अलामात के बारे में। इसमें सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण जो अलामत और निशानी है, मरीज़ को पेशाब करते वक्त पेशाब की जगह पे जलन होती है और मरीज़ को ऐसा फील होता है कि मरीज़ को पेशाब की जगह ज़ख़म बन गया है। पेशाब में बहुत ज़्यादा बर्निंग सेंसेशन होता है। मरीज़ पेशाब पूरी तरह से नहीं कर सकता है और उसको पेशाब रुक रुक कर होती है। कभी-कभी मरीज़ को पेट के नीचे के हिस्से की तरफ, अम्बिलिकल के नीचे के हिस्से की तरफ पेन होता है। इसकी वजह जो ज़्यादातर देखी जाती है, कोई बैक्टीरिया इन्फेक्शन की वजह से यूरिन ब्लैडर में इन्फेक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पे स्वेलिंग हो जाती है और पूरे यूरिनरी ट्रैक में इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसकी वजह से वहाँ पर इन्फेक्शन हो जाता है और साथ ही वहाँ पर पेशाब करने के वक्त मरीज़ को बहुत ज़्यादा जलन और पेन होता है। इसमें मरीज़ को चाहिए कि गरम चीज़, अशिया, तेल मसाला और गरम ग़िज़ा का इस्तेमाल ना करें। मरीज़ पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें। अगर मरीज़ को पेट के नीचे तकलीफ़ ज़्यादा है तो गरम पानी की थैली का सेकाई कर सकता है। अब हम बात करेंगे होम्योपैथिक दवाई के बारे में। सबसे अच्छी और बेहतरीन दवा है होम्योपैथिक में इस बीमारी के लिए युवा वेरिस क्यू में। एक कप पानी में दिन में तीन बार पाँच कतरा डालकर इस्तेमाल कीजिए। अगर तकलीफ़ ज़्यादा है तो पाँच से दस कतरा दस ड्रॉप डालकर इस्तेमाल कीजिए। उसके बाद कैंथेरिस थर्टी जो ये दवा पेशाब में जलन, बर्निंग सेंसेशन, पेशाब में तकलीफ़ होना, इसके लिए बहुत बेहतरीन मानी जाती है। अगर इन्फेक्शन ज़्यादा ऊपर तक हो गया है, मरीज़ को कमर में और पेट में दर्द है, तो उसके लिए होम्योपैथिक में बर्बेरिस वल्गेरिस क्यू में इस्तेमाल की जाती है। अगर मरीज़ को दवा लेने में और तकलीफ़ ज़्यादा हो तो सबसे बेहतर यह है कि कैंथेरिस क्यू में ले, बेलवेरिस वल्गेरिस क्यू में ले, यूएरिस विवा क्यू में ले, तीनों दवाओं को सेम एमएल में मिलाकर एक बॉटल में मिक्सचर बना ले और एक गिलास पानी में दस बूंद डालकर दिन में तीन से चार बार इस्तेमाल करें। इससे मरीज़ को बहुत बेहतरीन अफाका और आराम होता है। इसी तरह मेरे आने वाले वीडियोस को जानने के लिए शॉर्ट जल्दी जल्दी और शॉर्ट वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक का बटन ज़रूर दबाएं।